अधिकारों के बदलते संदर्भ में लोकतंत्र का अधिकारों के साथ संबंद हमने अधिकारों की चर्चा करते हुए शुरुवात में कहा है कि अधिकार मनुष्य के जीवन की आवेशक्ताओं की अवधार्ना या विचार में बदलाओं के साथ बदलते रहते हैं कुछ मूलभूत आविशक्ताओं के अलावा जीवन के बहुत से बिंदू समय समय पर समाज और मानवी जीवन में महत्व हासिल करते हैं पूरी दुनिया में इसी वजह से अधिकारों के संदर्भ पिछले कई दशकों में बदले हैं उदाहरण के लिए यूरोप के कई देशों ने खेलों के अधिकार को बच्चों के मूल अधिकार के रूप में स्विकार किया है इसी तरह बहुत से देशों में विशेश आविशक्ताओं वाले लोगों के लिए कुछ खास अधिकारों की व्यवस्था की गई है भारत में भी विशेश आविशक्ताओं वाले लोगों के लिए पी डेबलू डी अधिकार अधिनियम सन 1995 को पारित किया गया है इसमें विशेश आविशक्ताओं वाले लोगों के लिए सिक्षा, नौकरियों तथा पुनर्वास जैसे विशेश व्यवस्था की गई है इसी तरह आज से 50 वर्ष पूरू शायद यह कल्पना करना संभव नहीं था कि बच्चों के लिए विशेश अधिकारों की आविशक्ता पड़ेगी पूरी दुनिया तथा भारत में लगातार बढ़ते हुए बालश्रम की वजह से सन 1986 में भारत में बालश्रम निशेध अधिनियम बनाया गया इसका उद्देश्य 14 वर्ष से कम आयू के बच्चों को खतरनाक माने जाने वाले कामों में लगाये जाने से रोकना था जन सूचना अधिकार अधिनियम सन 2005 को भी अधिकारों के बदलते संदर्ब और अधिकारों के बढ़ते दायरों के रूप में देखा जा सकता है आज से 30-40 वर्ष पहले शायद किसी ने कलपना नहीं की होगी और नहीं सोचा होगा कि जन सूचना अधिकार जैसा कोई अधिकार देश के नागरिकों को प्राप्त होगा इस अधिकार की आविशक्ता इसलिए महसूस की गई क्योंकि बहुत से लोगों ने पाया कि विभिन सरकारी योजनाओं तथा उनसे प्राप्त होने वाले लाभों की जानकारी उन्हें ठीक ढंक से नहीं मिल पाती जिसके कारण वे इन योजनाओं का लाभ नहीं उठा पाते चाहे राजस्थान के लोगों की नियूनतम मजदूरी की सही दर का मामला हो या किसी ग्राम पंचायत को सरकारी योजनाओं से प्राप्त होने वाली राशी का मामला हो ऐसे कई मामलों में लोग जानकारी के अभाव में कई लाभों से वंचित रहते थे अतह धीरे धीरे यह मांग जोर पकड़ने लगी की देश के लोगों को सूचना का अधिकार प्राप्त होना चाहिए यह कैसे प्राप्त हुआ इसे हम कक्षा दस्वी में पढ़ेंगे पिछले कई वर्षों में भारत के सर्वोच न्यायालय तथा कई प्रदेशों में उच्छ न्यायालयों ने अलग-अलग मुकदमों में कई विश्यों की व्याख्या मौलिक अधिकारों से जोड़ कर की है न्यायाले ने ऐसे निर्णे दिये हैं जिनसे कई विश्यों को सम्विधान में दिये गए मौलिक अधिकारों के साथ जोड़ कर देखा गया है न्यायाले ने माना है कि पीने के स्वच्छ पानी प्रदूशन रहित वातावरन भोजन की आविशक्ता की पूर्ती वो सिक्षा जैसे विश्यों को जीवन जीने की स्वतंत्रता के साथ जोड़ कर देखा जाना चाहिए उदाहरन के लिए भारत के सर्वोच न्यायाले ने सन 1992 में मोहिनी जैन्व करनाटक सरकार के बीच चल रहे मुकदमे में निर्ने देते हुए कहा कि सिक्षा प्राप्ती के विश्यों को जीवन जीने की स्वतंत्रता के मूल अधिकार के हिस्से के रूप में देखा जाना चाहिए क्योंकि सिक्षा से ही मनुष्य अपना जीवन सम्मान जनक धंग से जी सकता है तथा जीवन में प्रगती कर सकता है इसी आधार पर सम्विधान के 86 में सम्विधान तंशोधन सन 2002 के द्वारा सिक्षा को मौलिक अधिकार के रूप में संसत द्वारा पारित किया गया इस उदाहरन से यह स्पस्ट होता है कि समाज द्वारा की जाने वाली यदी कोई मांग उचित तथा सार्वजनिक हित में हो तो संसत तथा न्यायाले उसे कानून द्वारा पारित करके अधिकार के रूप में मानिता देते हैं आज के लोकतांतरिक दौर में जहां प्रतेक देश अपने आपको लोकतांतरिक कहलवाना चाहता है अधिकार नागरिकों के सम्मान का सबसे महत्तोपूर्ण माध्यम है शाशन के निकायों के अलावा ऐसे बहुत सी सार्वजनिक संस्थाएं व संगठन बनाए गये हैं जो नागरिकों के अधिकार को लागू करवाने का प्रयास करते हैं आज भी दुनिया के कई देशों तथा भारत के अनेक नागरिकों को कुछ अधिकार प्राप्त नहीं हुए हैं लोगों के जीवन की बदलती एवं बढ़ती हुई आविशक्ताओं के अनुसार नागरिकों के द्वारा नै नै अधिकारों की मांग की जा रही है इसी वजह से अधिकारों का दाइरा बढ़ता जा रहा है अभी भी लोग अधिकारों को प्राप्त करने के लिए संगहर्श कर रहे हैं यहां नागरिकों की जिम्मेदारी बनते है कि वे अधिकारों के महत्व को समझें तथा अपने अधिकारों को हासिल करने की पूरी कोशिश करें नागरिकों का अधिकारों के लिए सजग रहना इसलिए भी महत्तोपून है ताकि कोई भी सरकार निरंकुष्व ताना शाह न बन सके पता राष्ट्रिय मानो अधिकार आयोग मानो अधिकार भवन ब्लोक C GPO complex INA नई दिल्ली फोन नमबर 011-2465-1330